बूर्णिंग स्टुडेंट्स मैं दस्रा सिंग परफेक्ट एजिकेशन हब की ओनलाइन क्लास में आपका स्वागत करता हूं आज जो स्टुडेंट्स हम जो टोपिक रीड करने जा रहे हैं वो एडवांस इंगलिस का है यह जो मैंने वर्ड लिखे हैं आपके सामने वो सारे के सारे वर्ड एज से रिलेटेड हैं बहुत ही एक्जाम के पॉइंट ओव यू से देखे तो बहुत ही इंपोर्टेंट वर्ड है हर एक्जाम में यह वर्ड रिपिट होते रहते हैं तो पहला वर्ड देखते हैं, पहला जो वर्ड है, वो है denarian, a person between 10 and 19 years और ऐसा व्यक्ति जिसकी उम्र 10 से लेके 19 के बीच में होती है, उस व्यक्ति के लिए वर्ड यूज लिया रहता है denarian, second word is vice-narian, ऐसा person जिसकी age 20 से लेके 29 के मिड में हो, उस person के लिए यूज लिया रहता ह next word is vice-narian, ऐसा person जिसकी age 30 से लेके 39 के बीच में हो, उस person के लिए vice-narian, next word is quadri-narian, जिस person की age 40 से लेके 49 के मिड में हो, उसके लिए quadri-narian, next word is king-paid-narian, ऐसा परसन जिसकी एज 50 से लेके 59 के मिड में हो उसके लिए क्मिंपे जनेरियन नेश्ट परड़ी सेक्से जनेरियन ऐसा परसन जिसकी एज 60 से लेके 69 के बीज में हो उसके लिए सेक्से जनेरियन नेश्ट परड़ी सेक्ट्यू जनेरियन ऐसा परसन जिसकी एज 70 से लेके 79 के मिढ में हूँ उस परसन के लिए defence Next word is octogenarian ऐसा परसन जिसकी एज 80 से लेके 89 के मिढ में हो उस परसन के लिए octogenarian Next word is nonagenarian ऐसा पर्षन जिसकी एज 90 से लेके 99 के मिड में हो उस पर्षन के लिए 90 जिनेरियन Next word is Centenarian ऐसा पर्षन जिसकी एज 100 से लेके 109 हो उस पर्षन के लिए Centenarian And last word is Super Centenarian ऐसा पर्सन जिसकी एग 110 या इस से उपर हो उस पर्सन के लिए जो वर्ड यूज लिया रता है वो था सूपर सेंटे ने विया तो यह जो सारे वर्ड थे फ्रेंड यह हमारे एस से रिलेटेड वर्ड थे ऐसे हमारी next class होगी वो भी root word best पर होगी ठीक है